इसमिल्ला रफ्मान रहीम वेलकम तू माइ चैनल वट कलीम और सब्सक्राइब फर मोर वर्टनेरी वीडियोज आज इस ड्रग के हम बात करेंगे किटोप्रूफिन इंजेक्शन है एंसेड है विज्ट्रॉंग अनलजेजिक एंड एंटी पायराटिक एफेक्ट्स इंडिकेशन के हम बात करें तो जो भी कंडिशन है जिसमें पेन और इंफ्लेमेशन है उसमें हम यूज कर सकते हैं इंटिपायरेटिक ट्रीटमेंट फॉर ब्रॉंको नमूनिया और इवन यू कन उसेट इन तर अडीमा एंड मेस्टाइटस इकुआइन कोलिक इन सब कंडिशन में पेन भी है और इंफलेमेशन भी होती है इसमें कंट्रा इंडिकेशन यह हैं कि आपने किस मैडिसन को किसी भी दूसरी मैडिसन के साथ मिक्स नहीं करना, स्टेराइडल के साथ भी नहीं और एंसेट के साथ भी और जो Animal KITOPROFIN से allergic है उनमें भी use नहीं करना और जिनमें kidney और liver impairment है उन animal में भी use नहीं करना और जो breeding animal है हामला जानवरों में बिल्कुल इसका use नहीं करना डोसीज कि अगर हम बात करें तो horses के अंदर musculo-skelder disorders के अंदर हम 1 ml पर 45 kg slow IV यूस करेंगे I repeat it again, slow IV injection हम use करेंगे, IM injection horses के अंदर use नहीं करेंगे, for once daily for 3 to 5 days, equine koli की अगर हम बात करें तो 1 ml पर 45 kg, slow IV injection once repeat dose if required, cattle के अंदर जो है, इसकी dose relatively equine से ज्यादा है, 1 ml पर 33 kg, इसमें आपके पास दो options हैं, slow IV या deep IM use कर सकते हैं, once daily for 3 to 5 days, withdrawal period की बात करें, तो intravenous, जो milk में, nil and meet one day, and for 4 days for intra muscular, star laboratories की ये product है, और ये loxan से ज़्यादा effective है, loxan भी unsaid है, और loxan से ज़्यादा effective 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 है, और is कंट्रा इंडिकेशन लॉक्सन से काम में, अब एक बहुत important point के, इसकी precautions क्या है, या cushions क्या है, इन conditions में आप इस ड्रग को बिलकुल यूज़ ना करें, अगर animal में GI ulcer है, bleeding है, hyperproteinemia है, या breeding animal है, या renal या hepatic impairment है, तो आप ketoprofen को हर्गिस यूज़ ना करें, इसके अलावा इसका intra-artrial और subcut injection भी आप avoid करें, ये जो preparation है, star laboratory की, इसमें 100 mg per ml composition है, और available packings जो है, वो 10, 20 और 50 ml है, ये non-steroidal anti-inflammatory drug है, with powerful analgesic and anti-piratic properties, और non-narcotic है, अब इसमें इस preparation के इलावा मैं बात कर रहा हूं, I repeat it again, इस preparation के इलावा मैं बात कर रहा हूं, कि आप इसको ketoprofen को cat, dog और birds में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये preparation हम यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि इसमें 100 mg per ml है, हमें cat, dog और birds करिए, just 2 mg per kg चाहिए, अगर इसकी कोई और preparation है, या tablets की form में available है, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, इसके इलावा gentamicin के साथ इसको use ना करें, और अगर overdose करेंगे आप तो इससे GI और kidney और liver के problems आ सकते हैं, जैसा के बाकी NSAID से आते हैं, that's all from my side, subscribe for more interesting veterinary videos, Allah hafiz.